और हम अब स्वारत कर लेते हैं स्टूडियो में मनीश पारीक जी का भाजपासे हमारे साथ जुड़े हैं मनीश जी शुब कामना है बदाई बहुत अच्छा मेंडिट आपको जनता ने दिया है पक्की बात है राखी और संजोग आप दोनों के मैं दोनों दोय को प्रणाम करता हूँ दन्यवाद देता हूँ आमंत्रित किया इसके लिए बात यह है कि पांच सालों से भारती जनता पार्टी पूरे समय चुनाव मैदा में थी जैसा कॉंग्रेस पार्टी कैती भी थी कि हमेशा इलेक्शन वोड में रहते हैं तो तो एक कारण यह दूसरी बात जो बूद बूद पर बूद अध्यक्ष और उनके साथ उनकी समीतियां बनी तो कुल 51,000 बूथों पर एक एक बूद अध्यक्ष थे और समीतियां थी 20-20 लोगों की 10 लाख लोगों की पूरी केडर काम कर रहा था इसी तरह से मानिये मोदी जी ने तीन वादे किये थे जो आपने देखा कि भृष्टाचार मुक्त भारत देंगे तो भृष्टाचार का एक उदारन नहीं हुआ पहले सरकारे भृष्टाचार में आकन डू करेंगे तो आपने देखा तीनों बार पुल्वामा हो चाहे विशह हो वहां पर जाकर एक बार एक बार जमीनी स्ट्राइक करके उन्होंने यह काम साबीत किया तो तीनों वादे पूरे करें आतंकवाद पर चोट भृष्टाचार पर चोट और महंगाई पर चोट तीनों बाते हुई और भिश्टाचार ऐसे इंटरनल भी कम कर दिया कि सीधी सबसीडी आपके अकाउंट में आती है और सब वह हुआ लालच नहीं दे कर लोगों को सबल बनाया इसके लिए कोशल विकास की बाते करी पांच लाक करोड के लोगों को लोन दे दिये लड़कों को और सब जवानों को शिशू लोन तरुन लोन और युवा लोन हुए वो भी काम हुआ गैस के चूले मा बहनों को मिले जिनके आखों की रुलाई छूट गई थी गीली लकडियों से चूला फोकते वे उनको मुक्ती मिली तो दूसरे तरफ गरीब को भी बैंक में जाने का हक मिल करती है लेकिन हवाई यात्रा सस्ती हो गई और असी मतलब दो हजार रुपे में आप बीकानेर जा सकते एक घंटे में तो सबसे बड़ी बात जो मिडल क्लास था उसको लगा और कॉंग्रिस दूसरी तरफ ऐसी शक करती रही सेना से के रिस्टा हुई भी है या नहीं हुई है सबूत दे दो तुब आरे आतंकवादी किते मरे ये बताओ उनके शव गिन क्या हो तो लोगों ने समझा कि ये लोग किते साइडिश बहेवियर कर रहे है और जो गरिमा है भारत की सेना की उसके साथ खिलवार कर रहे है तो उसका सीधा सीधा जो प्रतिफल है वो आपने देखा जी पर ठीक है जनता का आदेश सबसे सर्वर पर ये उसको हम कभी कॉंट्रिडिक्ट नहीं कर सकते पर निशित तोर पर नोडबंदी के बाद में और जेस्टी के बाद में व्यापार काफी स्लो गया था उसको लेकर कि आप क्या लगता है कि कुछ ऐसी सोगातें बी पर आप देख रहे हैं कि हर चीज उसके जीवन में सुबीता कड़ा करने की कोशिश हो रही है गैस का चूला उसको दिया है किसान को छे जार रुपे दे दिये है उसको नीम कोटेट यूरिया दे दिया है फसल अच्छी हो जाएगी उसका जो भी खराबा था वो पचास पर से मिल रही है तो बड़ी बात ये भी है कि उसके जीवन में सुबीता उसके अपने घर की छत पिले इसके लिए आपने देखा के सेंटीस हजार मकान तो पिछले एक साल में बन गए राजस्तान में ऐसे पूरे भारत में आप देखेंगे तो लगवक एक करोड़ शतावन ल पूरा श्रे इसका हमारे प्रदानमंती जी को जाता है जिन्होंने अपने विकास के कारियों को विल्कुल नीचे तक पहुंचाने का काम किया और उनकी विजनरी लीरिशिप नहीं होती तो शायद हम लोग यहां तक नहीं पहुंचते हैं और साथ में हम अपने राष्ट्र कारिया था यस थीटे नहीं मिलने वाली है आज वहाँ इतनी सीटे हमनों को मिल गई है कि आप लोग इक उसका नतीजा को अगर हम देखें तो तीन सो पेंतालिस पर एंडिया इसमें बड़त बनाए वे है यूपी ए सौ के आंकड़ी पर भी लिफाफा फटकर के बाहर आ गया है एक्जिट पोल ने भी किसी भी चैनल ने भी किसी भी अगबार ने किसी भी सर्वे एजनसी ने इतना बड़ा प्रचं लीडर हैं कॉंग्रेस के जो भुपाल से चुनाव लड़ रहे हैं वो भी बिल्कुल हार की देलीस पर खड़े हैं प्रग्या ठाकुर साद्वी प्रग्या पहले ही राउंड से आगे चल रही थी और उनको जो नातुराम गोट से के लिए उनने जो टिप पनी करी थी उसके राखे जी बहुत बड़ा बरोसा हिंदुस्तान के जनता ने भारती जनता पार्टी नेरेंदर मोधी के प्रती दिखाया है और अब अप्यक्षा की जाती है उमीद ये की जाती है कि बहुत बड़े कदम इस साशन कान के लिए उठाए जाएंगे मनी जी आप क्या सोचते है ऐसा क्या भारती जनता पार्टी करने जाएगी अपने मैनिफेस्टों को देखते वे खुद के कन्विक्षन अपने इरादों को देखते वे जो हिंदुस्तान के लिए एक नजीर बन जाएगा पूरे नहीं सिर्फ हिंदुस्तान पूरे विश्व के लिए एक नजीर बन ज दूर है उनकी जीवन में सुभीता खड़ा किया जाएगा जैसे उसकी बेटी की शादी के लिए पच्पन हजार रुपे देने की बात हो रही है राजी लक्ष्मी और इसके तहरा बच्ची पैदा होती है तो उसको दो हजार मिलते है एककी साल की होगी जब तक कुल पचास मिलेंगे इस तरह की राजस्तान सरकार ने योजनल आई थी भामाशा और स्वास्त बीमा का विशा आया था तो आईश्मान भारत योजना में आपन्स लाक रुपे तक का इलाज हो जाएगा उसके स्टेंट है अगर कोई दो सस्ते हो गया है उनकी रेट्स कम हो गई है गु वित्तिये संसाधन उपलब्ट कराना कहीं ना कहीं लोगों को आप अपने काम या उनकी जो महरत मज़्दूरी करने के अलावा उनको कटोरा हाथ में थमाने की पॉलिसी को पॉलिटीशन्स को नहीं अपनाना चाहिए उनको रोजगार उपलब्ट कराईए उनको आप लेकर के में मेरा यह मानना है कि इसको सरकारों को गहंता से सोचना चाहिए नर्यगा-लाया कॉंगरेश और दूसरे सी योजना लाई मुफ्द दवायोजना अशोगेलोज साभ यहां लेकर किया है कई और स्कीमे लेकर के तो उसका एट-लार्ज को बहुँए बढ़ा फादा नहीं मिलता है मनीज जी और वो देश की तरक्टी के अंदर आड़े आते हैं मील का पत्थर साबित नहीं होती इस तरीकी की स्कीम है जी मैंने सजिकर से लिए किया कि जो राहूल गांदी बहतर हजार रुपे दे देंगे साल बर में उसका हशर आप ने देखा बड़ी बात यही है तो जो यह मानने को तैयार नहीं है कि पांच लाग करोड बाभी सुन रहा था आप कह रहे थे कि नोट बंदी में ग्रहनियों क नहीं लिया इन्होंने का इसमें क्या हो गया रोजगार तो मर गये खतम हो गये जब मैं आपको कह रहा हूं कि पांच लाग करोड लोगों को मिल गया है और लोन मिला है और वो बिना गारंटी का लोन मिला है और पांच लाग रुपे से लेके बीस लाग रुपे तक के लोन जा रहा है यह बात कौन कहेगा दूसरी बात मुद्रा स्पीती की बात मैंने आपको कई महंगाई नहीं बढ़ने दी तो लोगों को उपलब्दता मांग और डिमांड सप्लाई में पूरी तरह बात रही प्रोडक्शन पर ध्यान दिया यह जो एकॉनोमिकल आस्पेक्ट थे उनको भी कोई खाली नहीं चोड़ा भाजपा की सरकार ने और इसलिए मैंने कहा तीन बातें जरूरी है वित्तिय आवशक्ताएं रास्रिय सुरक्षा और तीसरी जो अपनी बात है वो यह उद्योग दंदे और यह सारे आस्पेक्ट भारत में होने चाहिए उसके बारे सब्सक्राइब का मुद्धा मैं आपको मैं सहीं रखी मैं आपको बताना चाहूंगा जब परलेमेंट के चुना हुआ दो हजार चोदा का उस से पहले जब एवियम की बात आई तो भारते जिन्ता पार्टे के सीनियर लीडर सुबर मनियम स्वामी जी ने इस पर परसंद च चाहिए मैं समझता हूं कि जो हमारे देश के अंदर जो एक्स्ट्रा ओर्डनरी जो कंट्रीज हैं अमेरिका हैं रूस हैं जपान हैं तमाम जो देश हैं वहां आज एडवांस टेक्नोलोजी के कंट्री हैं वहां जब बैलेट पेपर से चुना होता है तो इंडिया में क्यो चुनानी है तो अब बैलेट वेपर से करा लिजिए चुनाओ दिक्कत क्या है बात वो नहीं है कि आज हम चुनाओ हार गए तो इवी एम पर ठीक ना फोड रहे हैं अब जनता ने जो मेंडेट दिया है उसको हम सुईकार कर रहे हैं लेकिन इवी एम की बजाए बैलेट पे सामने ते राम नाराइन मिना कॉंग्रेस के वो भी चुनाओ जीत चुके हैं तो मेरा कहने का आपको मकसद यह कि जो रुजहान आ रहे थे मनीजी सुबह से वो रुजहान लगातार वही चल रहे हैं उसके अंदर कोई बहुत बड़ा आमूलचूल परिवर्तन देखने को न सब्सक्राइब करने की बाच चल रही थी जोती मुर्दा ने नो डाउट बहुत अच्छा चुनाओ लड़ा जोती मिर्दा मिर्दा परिवार की नातुना में जो कॉंग्रेस जो चार सीटे मान रही थी ती यहां पर उमीद थी कि कॉंग्रेस की सीट आ सकती है पर आज जी भी मेरी बाच रखेंगे और राजेंदर जी रखेंगे इमर्जेंसी के बाद में जब चुनाओ हुआ और कॉंग्रेस को बहुत बड़ी हार का सामना करना पड़ा तो नागोरी एक ऐसी सीट थी नॉर्थ इंडिया से जो नातुरा मिर्दा यहां से जीत करके गए थे सं पड़ेगा मनी जी का कहते हैं नहीं वो तो आपने देखा ही पिछली बार इस यार चौधरी साहब वहां पे सांसत थे बड़ी बात है यही जोती मिर्दा जी चुनाव लड़ रही थी लेकिन पिछले पांस सालों में आप विदेश में रही जब पिसांसत नहीं थी और अगर चौधरी जी का टिकेट क्यों काटा गया सियार चौधरी जी तो सिटिंग मेंबर और पार्लेमेंट थे फिर उनका टिकेट काट करके कॉंग्रे माफ कीजिए का बीजेपी को अलाइंस करना पड़ा हनमान बेनिवाल से जो की बीजेपी की लिडर्शिप को लगातार ओपन परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी नो डाउट उसमें कभी कोता ही नहीं निकाली जा सकती लेकिन जो नए समयकरन इमर्ज हो रहे थे और सबसे बड़ी बात में बताना चाहता हूं कि हनमान बेनिवाल मूलते भारती जनता पार्टी के विदायक थे आपके पिताजी भी उ उनको लगता था कि इस विशा पर किसानों की बात सुनाई नहीं जा रही है तो वो उसकी बात करते हैं कि यूनुस कान के खिलाव वसुद्राजी के खिलाव खिलकर के बोलते वे आए और उनका टिकेट बीजे पे को अलाइंस करके देना पड़ा तो कोई राजिशतिक बड़ी बात ये भी है कि जिससे अगर लड़ाई हो रही है तो वो बिलकुल सीधी सी बात हो सकती कि उसका अपना मत है उसको भी स्विकार करना चाहिए एक बात दूसरी बात ये कि जो परफॉर्मेंस बेसिस पर हनौन बेनिवाल ने परफॉर्म किया वो किसानों की वो मु इसी के मन में कोई एंकार नहीं कोई गिला शिक्वा नहीं कोई मनों बलाल नहीं इसलिए ये बात संभव हुई की राजनीती को उदार इर्दय से देखा जाता है और जनहित का सरोकार उसमें महत्तुपूर्ण है चलिए मैं एक बार आप लोगों को रोकना चाहूंगी रास कि अमेरे के पहले भी कात्म की पचीस की पचीस सीचे राजस्थान में पभाएंगी भी और हमारे फूली बहुमत से सरकार करेंगी तेख और रिजार्ट्स पी दो कि काफी कॉंपिटेंस हैं आप और इस पी किसे से राजसमन को लेके आपने काफी कुछी लोगों से गंटा चले जोदपूर से गजन सिंग शेखावज जीद गए हैं और हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं राजवादिन सिंग राठाओर भी करीब तीन लाख वोटों से समय आगे हैं उनकी भी कभी भी मुझे लगता है घूश्टा हो सकती है जीद की तीन लाख वोटों का वो लीड वो लीड ले चुके हैं जी संयोग यह देखे राजवर्दन सिंग और कृष्णा पूनिया इन दोनों का चुनाव निश्चित तोर बहुत इंटरस्टिंग चुनाव था दोनहीं ख्याती वान व्यक्ति अपने कुद की चवी अशाद सामने नहीं होती तो इतना इंटरस्टिंग चुनाव नहीं होता क्योंकि राजवर्दन की जो प्रफॉमेंस थी पूरे पास साल वो नो डाउट बहुत अच्छी प्रफॉमेंस थी बहुत मंतन करना पड़ा राखी कृष्णा पूनिया को यहाँ पर लाने से पहले कई लोगों के नाम चले पर कॉंग लाए गया क्योंकि जाटों के बहुत बड़ा वोट बैंक है यहाँ पर निश्यत तोर पर जो परिनाम आपके सामने हैं मेरे खाल है जो जिस हिसाब से वो जीत करी और अग्रसर हो रहे हैं पिछली बार की जो उनकी जीत है वोट मारजिन की उससे भी जादा वोट उससे वो नजर आ रहे हैं तो निश्यत तोर पर जिस तरीके की मोदी लहर है उनको बहुत बड़ा फाइदा मिला और मैं आपको बताना चाहूँगा कि यादव वोट बैंक यहाँ पर बहुत बड़ा वोट बैंक है एक जाटों के बाद में या उसके समकलीन यादवों के वोट बैं हैं और अभी राजिस्तान के मंतिरीं उन्होंने बहुत कोशिश करी कि यादवों के वोट बैंक को डायवर्ट किया जाए कॉंग्रेस के पक्ष में पर उसमें नाकाम्याब है और आज प्रतेक्स को प्रमाण के आवश्यक्ता नहीं है वह जीत की तरफ बढ़ रहे हैं और बह पहला जो चुनाव 14 में जीते थे वो उम्मीदों पे जीते थे लेकिन अभी ये जो पांच साल सरकार चलाने के बाद है वो परफॉर्मेंस बेसिस पर भी उसमें शामिल है बीजेपी की सरकार जब आती तो विकास होता है ये परियाए हुआ था मानि अटल विहारी जी की सर सरकार आई तो आपने देखा सुर्णिम चुत्रबुज योजना ऐसी योजना हुई जो अमर कर गई उनको उसरी बात हमने टेलीफोन की लाइन खतम कर दिया आपको याद होगा एमपी उस समय चिटे दिया करते थे लोगों को गैस के सिलेंडर के लिए और टेलीफोन के लि चूले दे दिये, पांच करोड लोगों के सोचाले बना दिये, दस करोड वो संक्या पहुंचने वाली है, 38 करोड के खाते खोल दिये, 12 करोड को भीमा दे दिया, यह जो करोडों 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 है, इसका इंपेक्ट तो आता ही है, कोई माने नहीं चाहे, लोगों ने इस मणी की भीक का कट और आप पकड़ा रहे थी का जंदा के हाथ में या सारज कंब तो progress ago ग्रहा का इनलों ने है था ने बिधीं मोदि जी निय 54 लाक रुपह पहले चुना हम माय से 15 अन्या ने वायदा किया था बाद में वह जूबला साह ही तो हुआ हम लोग ने तो न thorough नियोचित बातें की और नियोचित बातें करने के सथ सथ ठीक है आज का यूग आज का महव्ल आज का इस तरह의 का जो पूरा देश में वेव है जो भाड़ते जनता पारटी करें देश की जनता को यही मनजूर है तो ठीक है हम इसी बात को पर्ति द्यंवेंटा पार्टी के साथी हमारे मनीश जी पारीख साब से मैं तो इनको भधाई देना चाहता हूं कि देश के अंदर नजेंदर मोदी जी भेका वातावरण खतम करें सबसे पहले सत्ता में बैठने के साथ साथ जो पूरे देश बर में दलीतों के साथ उत्पीडन हुआ चाहिए वो उनाकांड हुआ चाहिए और दूसरे कई कांड हुए इस तरह की जो तस्वीर इस देश के अं विजदानसवा के दो सद्धा से फिर कम हो गये हैं खीचड नरिंदर खीचड जुन-जुन से जीते हैं जीत रहे हैं या जीत जाएंगे वो भी जीत की काकारप हैं वो भी वरतमान में में बैले और हनमान बैनीवाल वह भी अब साथ बन गए वो भी हो गयां तो थी आप कहें कि बैंदरा दिनों में पंदरा रेब के मुदमें हो जाएं आप बयाना में सेंटर क्या करेंगी हो दोड़ी दिन होती है तो हो जाए तो जाए दो दिन पर बाद में आना और और वो लोग बाद में आने के नाम पर इसका उले किया इससे बुरी बात कोई हो नहीं सकती आपके एसपी को बात पता है और एसपी को पता है तो मुक्यमंतरी को पता है और उसके बाद आप दो दिन तक रिपोर्ट दर्ज नहीं करते हो इससे बुरी बात कोई नहीं होती और देखे माचिस लेने गई थी मकराना में उस बच्ची के साथ रेप हो गया कुल मिला के पंद्रा बना रहे आपने करी आपने आपने करी आप गिम्मेदारी मतलों और उसके बाद यह कहने लग जाओ भातावरन हो रहा है यह जातिवाद के मूपे तमाचा मारा है जनता ने दे जाओ को उमीदवार लेकर आए को कि जाओ के ज्यादा वोटे है अब आपने आपने सेनी को टिकेट दिया आपने जर्नल सीटी वहां पर आपने तिया जातिवाद के नाम पे सारा काम और इसी जातिवाद के मूपे तमाचा है आपको सबलापड़ेगा यह जितने जले दु करनिया कुमार जेन्यू के पुराने चातर संग अद्यक्स जिन्होंने बिगुल बजा रखा था एस्टिबलिश्मेंट के अगेंस्ट वो लगबग हाक की कागार पर गिरीराज सिंग जो की केंदरी मंत्री है उनके आपचारी घोष्टना होना बाकी है तो मैं कह सकता हूं क सितारे काम कर रहे हैं या उनका काम असल में काम कर रहा है नरेंदर मोदी का पर उनके जितने भी विरोधी हैं वो बिलकुल नत्मस्तक होकर के धराशाई हो चुके हैं परास्त हो चुके हैं करनिया कुमार ने जिस तरीके का माहौल बनाया था नरेंदर मोदी के खिलाफ तो अफर मैं आप आगे आपकी जाती बात को लेकर के बात कर रहे थे थाना गाजी की इनी के पूरु मंत्री एम सिंग बढ़ाना उस लड़की के अस्पेंड को पचीस लाख रुपे दे करके मामला रफा दफा करने की बात कर रहे थे अब नाम होने तो आप लिए और वहां से थाना गाजी से जो चुनाव हारा है और वह भी चुनाव हारा जीतने वाला कांग्रेस का है मले आपका सरकार आपकी एंफ़ पी आपका मुक्के मंत्री आपका और आप इक लिए ज़ी बात कर रहे हो कि वो तो आने जाके पैसे दे रहा था उसको तो गिरपतार कर रहा ना उसको आशी पर लड़का तो उसको कुछ करते नहीं है यहाँ पर केवल बाते करेंगे दली तुट्थांगी दली तुट्थांगी और उसके बाद धालत यह है खुद की मूर्थिया लगाने के सिवा आप ने कुछ नहीं किया आपने सिर्फ लोगों को मूरक बनाया और जब द्यास के चूले में लोगों की आँखों के आशू पहुंचे मोधी जी ने उन दलितों ने बीजेपी को वोट दिया और आज भी आपकी धारना को धराशाई कर दिया है स्ट कनाया कुमार है जिसने कहा इंशाबला टुक्रे हो जाएंगे देश ज़ी और आप लोगों के मूँगों के पट्टी बान दिया कि थपड़ पड़ी है जिस गिर्राज सिंग ने का कि भारत माधा की जै बोलूँगा चार बार बोलूँगा मैं सूरी नमस्कार करूँगा स्कूल में कराओंगा करूँगा आप लोगा ने क्या किया योग बंद कर दिया 22 तारीक को आपने आपने रास्टरवाद को धूल करों नशां कि और जए 2 वोट देघो और उसके बाद में क्या किया भारत ossals fonction माथा की जै नहीं डिक लोगे बारत माता की जैए न norm पड़ है तो त्मारी यह दिष्छाह ओगी तुम्हारा नाम लेवा नहीं रहें प इस देश की इतनी बड़ी पार्टी को इसाइयों के वोट के भरो से बुसलमानों के वोट के भरो से वाइनार जाना पड़ा आपको मालूम है 66% ईसाइयों मुसलमान है वह हिंदू अल्पमत में है उस सीट पर लड़ने जाता है वो क्या हिंदू बहुमत में वह चुनाव हारता है और उसके बावजूत ये लोग हम पे अरोप लगा रहे है धरम का आप नहीं समझ रहे हो आप नहीं समझ रहे हो और इस सवाल ही है ये क्या फाइदा मिला भारती जंता पार्टी को पूरी तरीकी से जो उन्हों ने ये चवी बनाई कि हम किसी भी मुसलमान को हमारा कंडिट नहीं बनाएंगे मुक्तार अब्बास नक्वी शानावाज हुसें जैसे लीडर है उन लोगों को टिकेट नहीं दिया पार्टी जीत के समीकरण अलग होते हैं तिकेट कमेटी चुनाओ में विचार करके जाना रहा हुआ है यही था राजिस्तान के लिए विदान सवाओ का चुना हुआ उप सिरिफ यूनुस खान को टिकेट दिया गया वो भी अंतिम समय पर दिया गया मसंदरा जी चातित उन गया और उसके बाद के अंदर यूपी का जब विदान सवाओ चुना हुआ एक भी मुसल्मान को नहीं लड़ाया गया इस बार एक भी मुसल्मान को लोगसभा का उमीदवार नहीं बनाया गया तो क्या लगता है मनी जी यह पूरा फेवर में गया है भारती चंता पार्टी के लिए बहुत स्पेसिफिक आंसर जाना चाता हूँ मैं आपसे यह कहूंगा तो यह बात गलत हो जाएगी कि हमारे तीन विदायक पिछली विदान सवा में तीनों मुसल्मान तीनों भाजपा के थे अब्दुल सगीर बने विदायक आपको पता है कि युनुस खान विदा है आठ विदान सवा का कॉंबो है उसमें मुसल्मान चुनाव जीता अगर दिखता है तो हम जरूर देते हैं लेकिन इसलिए नहीं देते हैं कि चूरू में एक हम रफीक मंडोलिया को टिकट दे देंगे तो सारे मुसल्मानों के वोट ले लेंगे यह हमारे हमने लालच की प्थाली उनके सामने नहीं परोजी ज़रूर देखिये इस बार लोग सबाचनाव में राजेंदर जी इस बात को आपको मानना पड़ेगा कि कॉंग्रेस ने अपना माइंड सेट चेंज किया जब कॉंग्रेस के लीडर मंदिरों में जाकर के ढोग देने से बचते थे और इस तरीकी कि कारी करमों में जाने से बस्टे जिससे कमिनलिजम की भुआ है पर कॉंग्रेस के लीडर चैसे वो राहूल गांदियों चैसे लोकल लीडरों मंदरी में नजर आया आखिर क्या वज़े थी इस बार इस बात वज़े नहीं वे इसमें तो आस्ता का प्रतीक है हर आदमी को अपनी आस्ता रखनी चाहिए दार्मिक स्थानों पर जाना चाहिए वज़े कुछ नहीं आज से पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ दार भावना हैं आसता हैं अचानक तो मेरे ख्याल से दिलित नहीं हो जाती है या निकल करके भार नहीं आती है उनको समय लगता है उनको बनने में समय लिजए नहीं है सामाजिक सौहत और अपने एकास्ता होती है पार्टी की भी आसता है देश की आसता है और देश के अंदर 133 करौर अज latency नहीं है कि कांग्रिश पार्टी को भी हिंदू नजर आता है हम इस देश के रहने वाले हैं सर्भार हैं भारतिंगिशिय बाहर хорош खम सभी दर्मों का समान आदर करने वाले लोग हैं हमारे समीधान की व्यवस्ता है सभी दर्मों को समान आदर करना दर्म निश्पेश देश है जी चलिए बहुत धन्यवाद आपका स्टुडियो में आने के लिए मनीश जी और आरेंदर जी